नमस्कार दोस्तों आउसी के चैनल में आपका स्वागत है आज मैं दो रंग का एक बहुत खुबसुरत डिजाइन लाए हूँ जिसे आप बच्चों के किसी भी प्रजेक्ट में या फिर किसी भी लेडीज प्रजेक्ट में इसे डालेंगे ये बहुत ही अच्छा लेगा बना बहुत ही आसान है और बनने के बाद बेहत खुबसुरत इसे बनाने के लिए हमें चार के मल्टिपल फंदे चाहिए और दो फंदा एक्स्ट्रा ऐसे चार चार फंदे हम गिने तो लास्ट में दो फंदा बचना चाहिए जिजाइन बताने से पहले आप से अन्रोध है कि तो यह डिजाइन सामने की तरफ से अंडलता है तो यदि आपको अपने प्रोजेक्ट में फंदे बढ़ाने हो तो आप रॉंग साइट से फंदे बढ़ा लिजेगा तो बडर बढ़ाने के बाद यह डिजाइन का पहला लाइन है और सामने से तो हम अपना सेकेंड कलर अट और तीसरे फंदे के बीच में हम ऐसे शलाइड डालेंगे और एक लूप निकाल लिया अब उनको अपनी तरफ करेंगे और इन दो फंदों में एक साथ शलाइड डालेंगे और बैक लूप से यानि पीछे की तरफ से एक सीधा फंदा बना तो हमने दो फंदे से तीन फंदा बना दे और अब दो फंदो को स्लिप करेंगे नेक्स्ट दो फंदे के बाद देखिए दूसरे और तीसरे फंदे के बीच में हम ऐसे स्लाई डाले है यह हमने किसी फंदे में नहीं डाला है edel की जो दो फंदों के बीच में जो space है उसमें slide डाला है और एक loop निकाल लेंगे अब उनको अपनी ओर करेंगे और इन दो फंदों के में एक साथ स्लाइड डालेंगे और दोनों को एक साथ लेते हुए बैक लूप से पीछे की तरफ से एक सीधा फंदा बना लेंगे हमने दो काएक किया तो दो फंदे से तीन फंदे बन गए अब अगले दो फंदे हम स्लिप करेंगे ऐसे हम परल वाई स्लाइड डालेंगे और तब स्लिप करेंगे अब फिर दो फंदों के बाद हम स्लाइड डालेंगे दूसरे और तीसरे फंदे के बीच में स्लाइड डालेंगे एक लूप निकालेंगे फिर उनको अपनी ओर करेंगे और इन दो फंदों में एक साथ स्लाईड आलेंगे और बैक लूप से सीधा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे अब नेक्स्ट दो फंदे स्लिप करेंगे फिर दो फंदे के बाद हम देखिए स्लाईड आलेंगे एक लूप निकालेंगे उनको अपनी ओर करेंगे फिर दोनों फंदों में एक साथ स्लाई डालेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे तो हमने पहला लाइन कंप्लेट कर लिया अब ये डिजाइन का दूसरा लाइन है और रॉंग साइड तो हमने दो फंदों से तीन फंदे बनाया थे तो पहले फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे फिर दो फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे अब स्लिप की हुए फंदे इन्हें हम स्लिप कर लेंगे अब देखे ये तीन फंदे हैं तो एक फंदे को हम उल्टा बुनेंगे और फिर दो फंदो को एक साह लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे तो तीन फंदे से हमारे वापस दो फंदे हो गए तो फंदे हम स्लिप कर लेंगे तीन फंदे हैं तो पहले फंदे को हम तीन फंदों में से पहले फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे फिर दो फंदों को एक साथ लेंगे उल्टा बुनते हुए दो का एक कलर अब हम फिर सामने की तरफ हैं तो अपने पहले कलर के उनसे सभी फंदो को सीधा बनेंगे तीसरी लाइन में पहले कलर के उनसे सभी फंदो को सीधा और रॉंग साइट से सभी फंदे उल्टे अब ये डिजाइन का पाच्वा लाइन है और सामने से तो अब देखिए इन दो फंदों पे हमने डिजाइन बनाया था तो इने हम स्लिप कर लेंगे और अब देखिए जिन दो फंदों को हमने स्लिप किया था तो इन दो फंदों के बाद यानि जहां डिजाइन हमने नहीं बनाया था अब की डिजाइन वहीं बनेगा और अपने दूसरे करर के उन से अब इन दो फंदों के बाद हम लूप निकालेंगे उनको अपनी ओर करेंगे फिर इन दो फंदों में एक साथ स्लाई डालेंगे और सीधा बुनते हुए दो काई करेंगे नेक्स्ट दो फंदे अब देखिये इन दो फंदों पर डेजाइन नहीं बनाय था तो अब की दिजाइन इन 59 फंदों पर भनेगा तो इन दो फंदों के बाद हम ऐसे slide डालेंगे और एक लूप निकालेंगे अब उनको अपनी ओर करेंगे यानि यहां हम जाली दे रहा हैं फिर दोनों फंदों में एक साथ slide डालेंगे और back लूप से एक सीधा फंदा बना लेंगे नेक्स्ट दो फंदे हम स्लिप करेंगे ये वो दो फंदे हैं जिस पे हमने पिशली बार डिजाइन डाला था अब दो फंदो के बाद हम स्लाइड आलेंगे दूसरे और तीसरे फंदे के बीच में एक लूप निकालेंगे उनको अपनी ओर करेंगे और फिर इन दो फंदों में हम एक साथ सलाई डालेंगे और बैक लूप से एक सीधा फंदा बना देंगे अब देखिए इन दो फंदों पे हमने डिजाइन डाला था तो इन्हें हम स्लिप कर लेंगे छोटी छोटी बूटी का बेहत कुपसूरत डिजाइन है बनाना भी आसान और बनने के बाद बेहत कुछूरत स्लिप किये हुए फंदे को हम स्लिप कर लेंगे अब तीन फंदों में से पहले फंदे को हम उल्टा बुनेंगे फिर बचे हुए दोनों फंदों को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक करेंगे फिर ये दो फंदे स्लिप किये हैं तो इने हम स्लिप कर लेंगे अब देखिए ये डिजाइन वाले तीन फंदे हैं तो इन तीन फंदों में से पहले हम एक फंदे को उल्टा बुनेंगे फिर दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे अब फिर ये दो फंदे स्लिप के हुए हैं तो इन्हें हम ऐसे पॉल वाय स्लाइड डालेंगे और स्लिप कर लेंगे अब देखिए यहाँ पे तीन फंदे बुने हुए तीन फंदे हैं अब ये तीन डिजाइन वाले फंदे हैं तो पहले फंदे को हम उल्टा बुन लेंगे फिर इस दो फंदो को एक साथ लेंगे और उल्टा बुनते हुए दो का एक कर लेंगे तो तीन फंदे से वापस दो फ और ये दो फंदे स्लिप किया हुएं तो इन्हें हम स्लिप कर देए और अब ये हमारे डिजाइन का सात्वा लाइन है और सामने से तो अपने पहले कलर के उन से सभी फंदा सीधा अपने पहले कलर के उन से सभी फंदे सीधा सात्वे लाइन में सभी फंदे सीधे और आठवी लाइन में सभी फंदे उल्टे तो आर्ट लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है डिजाइन बेहत कुपसूरत है और बनाना भी बहुत आसान देख़िए लग रहा है जैसे फूल बिकरे हुए हो डिजाइन जितना आसान है बनने के बाद उतना ही कुपसूरत दिखाए देगा देखिए फ्रेंस डिजाइन आपके सामने है बनाना जितना आसान बनने के बाद देखिए उतना ही खुबसुरत आर्ट लाइन का ये रिपीटेड डिजाइन है सामने से देखिए ये ऐसा दिखाई दे रहा है और पीछे से ऐसा तो friends, design आपके सामने है, आशा है, आपको पसंदाया होगा तो यदि आपको मेरा ये design अच्छा लगा हो, तो कृपिया इसे like करें, अपने friends और family में share करें Thanks for watching